जिलाउना के कुटलेहड विधानसभाचेतर के गाउं जोगी पांगा के नजदीक मानवता को शर्मसार कर देने वाली घटना सामने आई है यहां अग्यात लोगों द्वारा रात के अंधेरे में पांच बैलों को पहाड के नीचे फेक दिया गया जिसमें से चार की मौत हो चुकी जबकि एक की हालत गंभीर बनी हुई है जिसका पशुप आलन विभाग की टीम द्वारा इलाज किया जा रहा है वहीं मामले की सूचना मिलते ही गौसेवा आयोक के सदश कृष्ण पाल शर्मा भी मौके पर पहुँची कृष्ण पाल ने इस घटना की कड़े शब्दों में निंदा की है वहीं इस थाने लोग ने इस मामले में सनलिप्त लोगों के खिलाफ कड़ी कारवाई करने की मांग उठाई है यह जो निंदनी जो कृट्प्य किसी ब्यक्ति ने किया इसमें बुरी तरह से इन पशों को बेजवान पशों को मारा गया है हो सकता है कि इनको या करंट के माध्यम से मारा गया या कोई जहरीला इंजेक्शन देकर इनको मारा गया अभी ये मेडिकल रुपोर्ट आने के बाद ही बता चलेगा यह जो जो ग्विवंगा पाखडा रोड पे जो ग्विवंगा मंदर के समीप जो पांच पशू ए उन में से एक जीवत चार मरेत जो रात के अंदेरे में कोई फैंग गिया है वो बहुत ही मानवता को ठठोरता हुआ क्रित कार्य किया गिया है मैं इसकी गोर निंदा करता हूँ पिया तो रख साय अभी मान पिया तो राख बीती आदो से नाता सहिशना सीखा हाथ थाम कर जिनके चलना सीखा गिरने लगती जब तो उन से संबलना सीखा उनकी डांट से खुद को तराशना सीखा गर से दूर होकर भी दिल को हमेशा यह एहसास रहता है उनका प्यार और फिक्र हमेशा मेरे साथ रहता है बूशन जोलिर्स अनमोल रिष्टों के लिए आपके स्वास्थे का प्रहरी स्रीबालाजी हॉस्पिटल कांगरा हिमाचल